SIP बहुत सुनते होगे और SIP सुनते ही mutual fund दिमाग में आता होगा कि mutual fund में SIP करना चाहिए, लेकिन ये आधा सच है। आधा सच इसलिए क्योंकि mutual fund के अलावा आप ईटीएफ में भी कर सकते हैं, stock में भी कर सकते हैं। ईटीएफ चलो फिर भी कुछ लोग जानते होंगे, लेकिन stock में SIP कैसे होता है, राइट? और उसमें भी zerodha में आप एक बार सिस्टम लगा दो और आराम से होता रहेगा। तो हम कैसे SIP करते हैं वो भी बताएंगे और zerodha में कैसे करते हैं वो भी लाइव करके दिखाएंगे। तो पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा भैया, प्यार देते रहिए। रोज पांच से दस हजार रुपया हर ट्रेडर लॉस करता है, तभी तो एज पर सेबी डेटा दस में नौ लोग लॉस में है। लेकिन भैया कब तक करोगे लॉस? वहां पर एक छोटी स्मॉल जेन्युइन फी देकर, एक रियल हैंड होल्डिंग मेंटरशिप लेकर, प्रॉपर से सीखकर आप खुद के बॉस बन सकते हो और कमा सकते हो, नौकरी से आजादी की तरफ कदम बढ़ा सकते हो, जहां प्राइस एक्शन, एडवांस प्रिडिक्शन सब सिखाने वाले हैं। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए। लेडीज, आर्मी पर्सन, हैंडीकैप सबके लिए डिस्काउंट है, मौका ना जाए, कॉल कीजिए, टीम से बात कीजिए, सीखेंगे तभी कमाएंगे। आज की वीडियो में जानेंगे कुछ ऐसे stock जहां पर आप SIP कर सकते हैं, बट वो कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। वो क्यों सोचा है वो सोच मैं आपको देने की कोशिश करूंगा, जिससे कि आपका थॉट प्रोसेस बदले। क्योंकि हमारे पास जब हम लाइव आते हैं तो कोई कहते हैं मेरा पैसा यहां फंस गया, कोई बोलता है यहां फंस गया, तो वो कहां पे प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को भी दूर करने की कोशिश करूंगा, जिससे आप अपने पोर्टफोलियो को वापस से रीचेक कर सको और उसमें सुधार और तब्दीली कर सको। देखिए, SIP कर रहे हैं यानी इन्वेस्टमेंट के लिए कर रहे हैं, अगले पांच से दस साल के लिए कर रहे हैं। सबसे पहला तो प्रोसेस ये क्लियर होना चाहिए, साल दो साल की कहानी हो बिल्कुल नहीं। फिर ये सोचना है कि आने वाले पांच से दस साल में किस सेक्टर में ग्रोथ होगी, तो railway, PSU bank, defence, FMCG, tourism, AI, IT, pharma, renewable, EV, ये वो सेक्टर हैं जिनका ग्रोथ पोटेंशियल हाई है, करेक्ट। और मैंने कई बार वीडियो बना के बताया है कि किस तरीके से सरकार का इनिशिएटिव, कैपेक्स एक मेजर ड्राइवर है इन सेक्टर में। सो SIP कभी भी डाइवर्सिफाइड बिजनेस में की जाती है। बहुत लोग क्या करते हैं, रेलवे भागा, रेलवे में पैसा लगा दिया, रिन्यूएबल भागा, रिन्यूएबल में पैसा लगा दिया, फिर वो रुक गया तो फंस गए, ये है वो है। तो सेक्टर का रोटेशन बहुत जरूरी है। तो SIP का मकसद होता है long term diversified portfolio, right. यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया। तो अब इसमें जैसे पहला सेक्टर हम अगर पकड़ते हैं रेलवे का, तो यहां पर गवर्नमेंट का क्या प्लान है, रेलवे के लिए क्या कर रही है, किस तरीके से कर रही है, ये समझना जरूरी है। रेलवे ग्रोथ होगा तो रेलवे को फाइनेंस करने वाली कंपनी चला पाएगी, तो वहां पर आईआरएफसी फाइनेंस करती है, करेक्ट। रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तो वहां पर आरवीएनएल जैसी कंपनी आएगी जो इलेक्ट्रिफिकेशन, न्यू लाइन, गॉज जैसी चीजों पर काम करेगी। अब सोचिए, देखिए कितनी बड़ी मैंने लर्निंग दी। मैं क्या बोला, मैं टिप्स नहीं दिया, आखिर हम क्यों सोचे, कैसे समझे, वो हम आपको सोच बताने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे आप अपने पोर्टफोलियो को समझ सको, जान सको। अब दूसरा फार्मा सेक्टर पे आ जाए तो फार्मा में सन फार्मा। तो अब सन फार्मा का क्यों नाम बोला, अगेन एक नई सोच। सोच ये है कि इस सेक्टर में लीडर है और मार्केट शेयर 8.25% का है। तो अब ऐसे हम देखते हैं मार्केट शेयर किसका है, राइट। अब तीसरा शेयर है पीएसयू बैंक का। तो सबसे बड़ा अच्छा सस्टेनेबल बैंक, और अगर वो डूब गया तो इंडिया की इकोनॉमी डूब जाए, तो वहां पर कौन सा बैंक आएगा, एसबीआई आएगा। 22,000 से ज्यादा ब्रांच है। तो अब देखो हर एक सेक्टर को पकड़ते समय अलग अलग लर्निंग, अलग अलग सोच, ठीक है। दिस इज द पॉइंट, हम ऐसे समझते हैं और विजन रखते हैं 5 से 10 साल का। फोर्थ सेक्टर है डिफेंस का, ठीक है। एचएएल मार्केट लीडर है इंडिया में, राइट। 1940 में शुरू हुई थी, एक्सपोर्ट भी शुरू करने वाली है, जिस पर डिटेल वीडियो में भी मैंने समझा रखा है। तो इस तरीके से सोचते हैं। फिफ्थ सेक्टर है एफएमसीजी का, Hindustan Unilever again market leader है, पिछले 10 साल में 15% सीएजीआर से ग्रोथ कर रहा है। अब यहां पर आप अपनी सोच को इंप्लीमेंट कर सकते हो। हाँ सर ने ये सोच दी, मेरे को ये लग रहा है, गेटिंग माय पॉइंट. तो मैं तो एक एग्जांपल से समझा रहा हूं। सिक्स सेक्टर है टूरिज्म का। भैया होटल का बहुत योगदान है, हमारे इंडियंस घूमते बहुत हैं, पैसा बहुत खर्च करते हैं वहां पर। इंडियन होटल, टाटा ग्रुप का नाम, टाटा ग्रुप की पहचान, टाटा ग्रुप का ट्रस्ट, तो फिर कुछ बचता है क्या? सातवां सेक्टर है एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, फ्यूचर का सेक्टर, सब जानते हैं इसके बिना कुछ नहीं होने वाला। वहां पे टाटा एलेक्सी हमारा अगेन टाटा का नाम आता है, एआई सर्विस प्रोवाइड करता है, AI based video analytic, AI DMS, customer experience management service, conversation AI, cement Terex जैसी कंपनियों के साथ कई सारा टाई अप और कई सारे फायदे। आठवां सेक्टर आ जाए आईटी। आईटी कुछ दिनों से प्रेशर में है यूएसए की हालत के कारण, क्योंकि यूएसए से ज्यादा ऑर्डर आता है, तो इकोनॉमी खराब के कारण यहाँ इनकी खराब है, बट ये अंडर वैल्यू है। अब इसमें अंडर वैल्यू देखते कब कौन सा सेक्टर अंडर वैल्यू है उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, तो उसमें कौन सा आ जाएगा, टीसीएस आ जाएगा, एचसीएल टेक आ जाएगा, राइट। इस तरीके से नाइन सेक्टर है रिन्यूएबल एनर्जी का। भैया सारी कंपनियां पैसे खर्च कर रही हैं रिन्यूएबल पे, रिलायंस हो, अंबानी हो, अदानी हो, सब पैसे लगा रही है, और सरकार भी कह रही है रिन्यूएबल एनर्जी पे आना है। तो अब वहां से कौन से हम देखते, तो टाटा पावर, एनटीपीसी, ऐसे सोचते हैं, समझ रहे हो। टेंथ हो गया ईवी। अब ईवी के भैया रेस चली है सब ईवी में, और वहां पर सबको ईवी चाहिए, तो टाटा मोटर आ गया, महिंद्रा एंड महिंद्रा आ गया, जो इसमें कर रही है, बेहतर आने की कोशिश कर रही है। तो इस तरीके से सोचा। अब आप ये देखो कि आपने क्या लिया, क्या गलत क्या सही लिया, फिर मेरी सोच के आधार पर अपने stock की इंप्लीमेंटेशन डालो, अपनी सोच की इंप्लीमेंटेशन डालो कि सर ने एक एग्जांपल देने के बताने की कोशिश की, अब मुझे क्या सेट हो रहा है, राइट। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। और अब चलते हैं zerodha पे। तो सबसे पहले ये हम zerodha पे आ गए, ये हमारा zerodha का डैशबोर्ड है। अब इस पे हम ऑर्डर में जाते हैं। ऑर्डर में जब जाएंगे तो हमें क्या करना है, SIP में जाना है, ठीक है। न्यू SIP मान लीजिए क्रिएट करनी है। अब न्यू SIP का हमने क्या किया, नाम दे दिया, मान लीजिए मैंने अपना नाम दे दिया मुकुल, ठीक है, और हमने इसको ऐड कर दिया। अब यहाँ पे न्यू बास्केट होना जरूरी है, ठीक है। अब न्यू बास्केट में हम रखते हैं, मान लीजिए इसका नाम दे दिया stock portfolio. अब आगे, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, stock ऐड करना है। अब एग्जांपल के लिए आपको टाटा जैसे एक एग्जांपल के लिए टाटा पावर ऐड करना है, ठीक है। तो मान लीजिए आपने टाटा पावर यहाँ से ऐड कर लिया, ठीक है। लॉन्ग टर्म यहाँ पे हमेशा रखना है। क्वांटिटी जो है वो आपकी क्वांटिटी रहेगी, प्राइस जो है वो आपको डालना पड़ेगा, लिमिट करके ऐड कर दिया, ठीक है। अब आपको और दूसरा, चूंकि एक पोर्टफोलियो बना रहे हैं ना, तो जैसे मान लीजिए HAL हमने कर लिया, ठीक है, HAL कर लिया, सेम एक क्वांटिटी लॉन्ग टर्म हमेशा रखना है, ऐड कर दिया, ठीक है। अब इस तरीके से क्या हो गया, आपके आप ऐड करते जाओगे, ऐड हो जाएगा, और एग्जीक्यूट पे क्लिक करना है। अब क्या आएगा, place all to order in the basket. तो आप यहां से यस करोगे, यस कर दोगे। अब ये देखो बैक टू SIP में जब आप आते हो तो यहां पर अब ये डेट क्या है, मंथली शेड्यूल और टाइम का, जिसमें आपको जिस तारीख को भी लगता है आपकी सैलरी, मान लीजिए आपकी सैलरी 9 तारीख को आ रही है, तो आप एक दिन हाथ में सेफ रखिए, 10 तारीख का आपने यहां पर सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको जिस टाइम में सौदा कटना है, तो मेरा तो मानना है कि भैया मार्केट खुले और सौदा पंच हो जाए, खेल खत्म, ठीक है। और इस तरीके से करके हम यहां से क्रिएट करते हैं। तो अब यहां पे क्या बोला, at least one basket is required. तो हमारा बास्केट कौन सा था, stock portfolio का, तो हमने यहां से क्रिएट कर दिया। तो अब इस तरीके से ये एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है, जो हर तारीख को पैसा कटेगा। अब इसमें एक बहुत ज्यादा जरूरी चीज है, डेट भी सेलेक्ट कर लिया, टाइम भी सेलेक्ट कर लिया, बट है बैंक मैंडेट। आपको इस पे क्लिक करना पड़ेगा, एक नया विंडो खुलेगा, क्रिएट न्यू मैंडेट पे जाना पड़ेगा। यहां पर नाम और बैंक अकाउंट, जिससे उसे एक्सेप्ट करके कंटिन्यू करना पड़ेगा, तो आपका बैंक मैंडेट हो जाएगा, जिससे कि जिस बैंक में आपकी सैलरी आ रही है या पैसे आते हैं उस बैंक को आप पावर दे रहे हो, अथॉरिटी दे रहे हो कि भैया zerodha आपका हर मंथ का 5,000, 10,000, 20,000 जो भी आपकी कैपेसिटी है वो पैसे कट कर सकता है। तो इस तरीके से आप कट करते हो। तो बाकी कोई भी हेल्प चाहिए, zerodha की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप आराम से फॉलो करें और बस प्यार देते रहें।